सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
Dharmendra के बेटे और एक्टर BOBBY DEOL जल्द SALMAN KHAN के साथ रेस टीम में नजर आने वाले हैं। बात अगर उनकी पर्सनल लाइफ की करें तो उन्होंने नॉन फिल्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करने वाली तान्या देओल से शादी की है। हालांकि कम ही लोग जानते हैं कि कभी बॉबी का अफेयर SALMAN KHAN की ऑनस्क्रीन बहन अहम साथ साथ हैं और 80 से 90 एस की फेमस एक्ट्रेस neelam kothari से रहा है। सोर्सेज की माने तो बॉबी और नीलम करीब 5 साल सीरियस रिलेशनशिप में रहे, हालांकि इनका रिश्ता शादी तक नहीं पहुंच सका। एक वक्त था जब बॉबी और नीलम एक दूसरे के लिए काफी सीरियस थे। दोनों के क्लोज फ्रेंड्स आज भी इस बात को जानते हैं। दोनों का अफेयर शादी तक नहीं पहुंच पाने की वजह बॉबी के पिता Dharmendra मान जाते हैं। दरअसल Dharmendra इस रिलेशनशिप के सख्त खिलाफ थे। वे नहीं चाहते थे कि उनका एक भी बेटा बॉलीवुड की किसी भी एक्ट्रेस से शादी करें। इसी वजह से दोनों का ब्रेकअप हो गया। नीलम ने स्टारडस्ट मैगजीन को दिए इंटरव्यू में अपने ब्रेकअप और बॉबी के साथ रहे रिलेशनशिप पर खुलकर बात की थी। उन्होंने इस इंटरव्यू में इस बात का भी खुलासा किया था कि दोनों का अलगाव आपसी सहमति से था, न किसी तीसरे के आ जाने की वजह से ये कपल अलग हुआ था। नीलम ने कहा था, हाँ यह सच था कि बॉबी और मैं अलग हुए। मुझे अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बात करना पसंद नहीं है, लेकिन हमें लेकर काफी कहानियां बनाई गईं और अलग-अलग बातें हुईं, इसीलिए मैं इस विषय पर बात कर रही हूँ। मैं नहीं चाहती लोग उस बात पर यकीन करें जो सिर्फ और सिर्फ झूठ है। ये अफवाह भी आई कि ब्रेकअप की वजह बॉबी का पूजा भट्ट के साथ नजदीकियां बढ़ना रहा, तो मैं बता दूं कि ये सब झूठ है। मेरा और बॉबी का ब्रेकअप न तो पूजा की वजह से हुआ और न ही किसी दूसरी लड़की के कारण। हम आपसी सहमति से अलग हुए। दोस्तों इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाते रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।